नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं diabetic foot ulcer के बारे में, यानी कि डायबिटिक मलाइटस, डायबिटिक कंडीशन की वजह से अगर पैरों में अल्सर की कंडीशन पैदा हो जाती है। डायबिटीज़ वैसे ही बहुत और वैसे ही बहुत ज़्यादा ब्रॉड स्पेक्टर में फैली हुई डिजीज़ है, यानी कि उसके लक्षण हमारे हर अंग को प्रभावित करते हैं। डायबिटीज़ क्यों हो जाती है, क्या कारण है, ये मैंने आपको पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन फिर एक बार रिवाइज़ करेंगे हम किन कारणों से वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि किन कारणों से हम बच सकते हैं। और diabetic foot के बारे में आज जरूर बात करूंगा, यानी कि पैरों में अगर अल्सर होना शुरू हो गए हैं, diabetic foot ulcer जिसे हम कहते हैं, यानी कि मवाद पड़ना शुरू हो चुका है पैरों के अंदर, पैर सड़ना शुरू हो चुके हैं, वो इतने बुरी हद तक सड़ चुके होते हैं कि हड्डियां तक दिखाई देने लगती है बाहर। आज स्पेशली उन्हीं के बारे में बात करेंगे और ऐसी मेडिसिन आपको बताने जा रहा हूँ जो परमानेंटली उन्हें क्योर करेंगी और आपके डायबिटिक अल्सर को होने से उसे रोक देगी। दोस्तों हाँ, उसे परमानेंटली रोक देगी। आपकी स्किन और आपका जो अल्सर बना हुआ था, हड्डी जो दिखाई दी थी, वहाँ पर ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी और वो उसको ढक देगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अभिषेक और आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने homoeopathic यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं diabetic foot ulcer के बारे में। डायबिटीज़ जो होती है वो ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल बढ़ जाने की वजह से होती है। दोस्तों ग्लूकोज लेवल तो बढ़ जाता है, लेकिन pancreas insulin सिक्रेट नहीं कर रहा है, वो वो ग्लूकोज लेवल को इंक्रीज कर रहा है। ये बढ़ा हुआ ग्लूकोज या ये बढ़ी हुई शक्कर जो हमारे खून में बढ़ चुकी है, ये हमारे हर अंग को प्रभावित करना शुरू कर देती है। जहाँ जहाँ ग्लूकोज बढ़ा हुआ है तो वो शक्कर एक तरीके से जहर का काम करती है और वो हमारे हर बॉडी के हर अंग को, जैसे अगर वो आंखों में हो गई, हमारे बॉडी के हर अंग को प्रभावित करती है। तो ऐसे ही एक लक्षण है हमारे पैरों में, यानी कि फुट अल्सर दिखाई देने को मिलते हैं, diabetic foot ulcer. तो ऐसी कंडीशन में पैरों में सड़ान सड़ान मारने लगता है, मवाद पड़ जाता है पैर में और एक छोटी सी गांठ के रूप में पस इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। इग्नोर करते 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 वो इस हद तक बढ़ जाता है कि पूरा पैर सड़ जाता है और वो मवाद या वो अल्सर जो होते हैं वो फिर फर्दर कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं diabetic foot ulcer में। और हमारे जो होते हैं बेड सोर, यानी कि पीछे अगर लेटा रहेगा तो बेड सोर भी उस पर्सन को, यानी कि पीठ पे भी उसको अल्सर होना, कूल्हों पर अल्सर होना शुरू हो जाएंगे। जहाँ जहाँ उसकी स्किन जो होती है वो प्रेशर से, यानी कि पैरों में क्या होता है कि प्रेशर पड़ता है शरीर का, तो उस वजह से वहाँ अल्सर शुरू हो जाते हैं। जैसे वो बैठा रहेगा तो उसके कूल्हों पर, उसके हिप्स पे अल्सर होना शुरू हो जाएंगे। इनकी सबसे बेस्ट मेडिसिन homoeopathic के अंदर diabetic foot ulcer को क्योर करने के लिए, डायबिटिक कंडीशन में जो हम साइजीजियम जमोलिनम मदर टिंचर का यूज़ कर रहे थे वो तो हमें करना ही करना है, यानी कि साइजीजियम जमोलिनम मदर टिंचर की 20 बूंदों को दिन में 4 बार यूज़ करना है भूखे पेट, खाना खाने से पहले। और इसके साथ सल्फ़र 200 की सिंगल डोज लेनी है मॉर्निंग में, यानी कि सल्फ़र 200 अगर गोलियों में है तो उसकी चार से पाँच गोली केवल सवेरे सवेरे, और अगर लिक्विड में है तो उसकी दो ड्रॉप आधा कप गुनगुना पानी में सुबह लेनी है हमें। साथ में जो मेडिसिन लेनी है वो है साइलिशिया 200। दोस्तों साइलिशिया बहुत ही अच्छा इफेक्टिव रोल निभाएगी diabetic foot ulcer को क्योर करने में। क्यों? क्योंकि वो साइजिजियम जम्बोलिनम के साथ और diabetic foot ulcer की जो कंडीशन है उसमें जो अल्सर पैदा हो रहा है, यानी कि जो पस फॉर्मेशन पीले कलर का डिस्चार्ज हो रहा है या स्लाइटली ग्रीन कलर का जो डिस्चार्ज हो रहा है और बोन तक दिख गई है, इतना अल्सर अंदर फैल चुका है, तो उसको करने के लिए, क्योर करने के लिए साइलिशिया 200 की चार गोली दिन में चार बार हमें लेनी है और दो ड्रॉप को हमें चार बार आधा कप गुनगुना पानी में लेना है। सल्फर को सुबह लेना है और साइलिशिया को हमें दिन में चार बार लेना है। अगर आपके अंगूठे के नाखून के पास अल्सर जैसी कंडीशन उस बॉर्डर पे दिखाई देती है तो ग्रेफाइटिस थर्टी दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं आप, आधा कप गुनगुना पानी में दो बूंद, और अगर आप लिक्विड में नहीं लेकर के गोली में रह रहे हैं तो चार चार गोली दिन में दो बार आपको यूज़ करना है। लेकिन अगर अल्सर की कंडीशन है तो सल्फ़र और साइलिशिया को ही यूज़ कीजिए, साथ में साइजिजियम जम्बोलिनम को यूज़ कीजिए। दोस्तों कोशिश करिए अपनी डाइट को, अपने लाइफ स्टाइल को मेंटेन करने की, और ये जो फॉर्मूला है ये आपको आपके diabetic foot ulcer से परमानेंटली निजात दिलाएगा। आपका पैर पहले जैसा हो जाएगा, ये मान के रखिए। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.